हमीरपूर जिला पुलिस ने 320 गराम चिट्टे की बड़ी खेप बरामत की है मामले में दो आरोपियों को गिरफतार किया गया है जिनहें जल्द पुलिस अदालत में पेश करेगी सदर्थाना पुलिस ने NGPS Act के तहत मामला दर्ज कर आगामी कारवाई शुरू कर दी है हमीरपूर पुलिस ने 320 गराम चिट्टे की खेप के साथ दो आरोपियों को गिरफतार किया गया है पकड़े गे आरोपी पहले भी नशा तसकरी के कई मामलों में आरोपित हैं ये आरोपी हमीरपूर के ही रहने वाले हैं पुलिस अधिक्षिक हमीरपूर कार्तिके इन गोकुल चंडरन ने कहा कि पुलिस ने दोनों आरोपियों के खिलाफ NGPS Act की धारा 21 और 29 के तहत मामला दर्ज कर चानबीन शुरू कर दी है आरोपियों को जल्द ही अदालत में पेश किया जाएगा उन्होंने कहा कि लोकल मार्किट के हिसाब से इस नशीले पदार्त की कीमत 25 लाग के करीब है जबकि अंतराष्ट्री औ बाजार में करोडों में है पकड़े के आरोपियों मैंसे एक युवक बहु तकनीकी संस्थान का छात्र है जो पिछले वर्ष ही पास आउट हुआ है वहीं दूसरा आरोपि ड्राइवर है जो इन दिनों निजी गाडियों से सवारियां ठोने का काम करता है इसको सदर पीएस में हमने रेजिस्टर किया है सेक्शन ट्वेंटीवन और सेक्शन ट्वेंटीन ऑफ एंडीपीएस के आक्ट के अनुसर रेजिस्टर हुआ है और इसमें दो अक्यूजड गिरफतार हुए है एक है शिवम पढ़ियाल और दूसरा है सतीश कुमार सतीश कुमार का उमर है तकरीबन 43 और शिवम पढ़ियाल का उमर है तकरीबन 23 और ये दोनों अक्यूजड जो गिरफतार हुए ये इसके पहले भी इनके खिलाफ एक दो केसे हैं और यही इसका ब्रीफ आज सुदा ही रेजिस्टर हुआ है तो जिसी केस रेजिटर हुआ आपको मैंने सुचना दिया है परन्तु इस चीज को अभी और इंवेस्टिगेट करेंगे और इंडेप्स में जाएंगे हम यह पता करेंगे इन्होंने कहां से प्रक्यूर किया था और फिर यह कहां ले जाने की कोशिश कर रहे थे क्या कर रह परन्तु लोकल मार्केट में इसका कीमत है बड़े शहरों में ज्यादा है चोटे शहरों में कम है या उस हिजाव से तो तकरीबन सेवन थाउजन के आसपास एक ग्राम का माना जाता है बेसिक स्टार्टिंग रेट होता है अपकोस वह क्वालिटी पे भी डिपेंड होता है कि आगे उपर इंचे भी होता है जी दोनों एक तो है हमिरपूर का इस जहांडी जहांडी विलेज का है सतीश कुमार और शिवम पत्याल है अपना मोहिन वीपी और मोहिन एक तो अपना पॉलिटेखनिक कॉलेज में परता है जो कम अमर का 23 उमर का लगता है दूसरा मेरको ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल हमिरपूर